बाईयों और बहनों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आपका मूड कैसा है मूड अच्छा है आप जानते हो कि हिंदुस्तान में विचारधारा की लड़ाई चल रही है एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी की भारत जोडो वाली विचारधारा और दूसरी तरफ बीजेपी आरेसेस की भारत तोडो वाली विचारधारा यह लड़ाई है और इसी लिए आज हम बिहार आए है क्योंकि बिहार में कॉंग्रेस पार्टी का जो बियने है वो बिहार में है आपने हमारी भारत जोडो यात्रा में बहुत मदद की हर स्टेट में अजीब सी बात भी हर स्टेट में मैं पूछता था कहां से आये हो कहते थे बिहार से आया हो जहां भी जाओ करनाटक, केरला, टमिलनाडू, आंद्रा, तिलंगाना, महराश्ट्रा सब जगे बिहार के लोग हमारे साथ चले थे बिलकुल तो आपने यात्रा में हमारी मदद की क्योंकि आप विचारधारा को मानते हो और विचारधारा को आप गहरी तरे से समझते हो बीजेपी हिंदुस्तान को तोड़ने का काम कर रही है, नफरत फैलाने का काम कर रही है, हिंसा फैलाने का काम कर रही है और कॉंग्रेस पार्टी जोडने का काम कर रही है और महबत फैलाने का काम कर रही है क्योंकि आप जानते हो आप बहुत अच्छी तरह जानते हो कि नफरत को नफरत से नहीं काटा जा सकता है नफरत को सिर्फ मोहबद काट सकती है और हम नफरत से लड़ते हैं इसलिए हम मोहबद की बात करते हैं यहाँ पे देश के सब उपोजिशन की पार्टियां आई हैं एक साथ मिलकर हम बीजेपी को हराने जा रहे हैं आपने देखा होगा करनाटक में बीजेपी के नेताओं ने बहुत लंबे भाशन किये हर कोने में घूम लिये और नतीजा आपको दिग्ज्ञा करनाटक में क्या हुआ देखा आपने तो बीजेपी कह रही थी कि उनकी बहुत भारी जीत होगी और नतीजा आपने देख लिया जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी एक साथ खड़ी हो गई वैसे करनाटक में बीजेपी गायब हो गई और मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूं इस स्टेज से कह रहा हूं तेलंगाना में, मध्यप्रदेश में, चत्तिसगर में, राजस्तान में आपको बीजेपी नहीं दिखाई देगी कॉंग्रेश पार्टी जीत के दिखाईगी क्यूं? क्यूंकि हम गरीबों के साथ खड़े है पूरा देश समझ गया है कि नरेंद्र मोधी जी, बीजेपी का मतलब सिरफ दो-तीन लोगों को फाइदा पहुचाना देश का पूरा का पूरा धन उनके हवाले करना कॉंग्रेश का मतलब गरीबों के साथ खड़ा होना गरीबों के साथ मिलना, गले लगना और गरीबों के लिए काम करना आप यहां आए, प्यार से आए इसके लिए आपको मैं दिल से धनेवाद करना चाहता हूँ और कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता हूँ को याद दिल आना चाहता हूँ चाहे वो बिहार हो चाहे कोई भी दूसरा प्रदेश हो आप हमारे बबर शेर हो आप हमारी विचार धारा के लिए लड़ते हो और आपकी रक्षा करना कॉंग्रेस पार्टी का काम है हम सब का नेताओं का काम है कि कॉंग्रेस पार्टी की जो करे करता है जो फाउंडेशन है जो नीव है उसकी रक्षा करना और ये काम हम आपके लिए पूरा करके दिखाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिन